हाई वीवर्स जाइका इंडिया का यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है आज हम आपको बताएंगे के हलवाई जैसा कलाकन घर पर केसे बनाएं वो भी सिर्फ दो चीजों से आसान फूर्ड रेसिपिस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूले तो चलिए सुरू करते हैं कलाकन बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिया है दो लिटर फूल क्रीम दूद और आधा कप यानि की सो ग्राम चीनी हमने जो दो लिटर फूल क्रीम दूद लिया है उसमें से जो 150 लिटर दूद है उसको हम एक बरतन में अलक से एक उबा लाने तक हाइफ लेम पर अच्छे से गरम करना है देखे हमने इस बरतन में सिफ देल लीटर दूद को अच्छे से गरम करना है आज की इस वीडियो के बारे में मैं आपको एक बात बताती चलूं कि यह रेसीपी मैंने अपनी भुवा से ली है लेकिन इत्ते फाक से उनका घर पर आना हुआ तो आज उनकी बताई हुई को लो कर देंगे और लो फ्लेम पर इसे तब तक पकाएंगे जब तक इसकी कौंटिटी आधी ना हो जाए और बीट-बीट में इसे चलाते भी रहेंगे ताकि जो दूद है वो नीचे ना लगे कलाकन बनाने के लिए हम दूद को फार कर उसका छेना बनाएंगे इसलिए हमने यहाँ पर लिया है दो टेबल स्पून नीबू का रस और नीबू के रस को डाइलूट करने के लिए हमने इसमें एट किया है दो टेबल स्पून पानी दूँद्ट में एक उपा लाने के बाद हम गेस की फ्लेम को ओफ कर देंगे और इसमें एड्ट करेंगे हमारा डाइलीट के होवा निम्बू का रस यहाँ पर एक बात का ध्यान तक्वाइब करना हैं कि हम एक सात एड्ट नहीं करेंगे हम इसमें थोड़ा थोड़ा एट करेंगे यानि कि हमें पूरे दूट को फाणने के लिए तीन से चार बार इसे एट करना होगा आप यहाँ पर नेम्बू के रस्ट की जगा दो टेबस पून विनेगर यानि कि वाइट सिरके का भी इस्तेमाल कर सकते हैं लेकिन उसे भी हमें डाइलूट करके ही इस्तेमाल करना है यह देखिए हमारा छेना बनकर बिल्कुल तयार है कलाकन का जो छेना होता है वो बिल्कुल सोफ्ट होता है इसलिए हम जो डाइलूट किया हुआ नीम्बू का रस्ट करते हैं उसे थोड़ा-थोड़ा करके एट किया जाता है अब हमें छेने को पानी से ऐलक करना है इसलिे हम इस तरह एक बोल पे च्छनी को रख कर इसको सूती के कपड़े से कवर कर लेंगे जान रहे करके यहाँ पर हमें सूती का कपड़ा इस्तेमाल करना है अब आजिस्ता से हमारे तयार की हुए छेने को इस तरह से हम इस पर एट करेंगे और अब हम छेने पर पानी एट करेंगे दिखें यहाँ पर पानी एट करना बहुत ही जरूरी है इसा करने से छेने में से जो नीम की खटास है वो अच्छी तरह से निकल जाती है पानी डालने के बाद अब हम चम्मच की मदद से इस तरह से इसे हलके हाथों से प्रेस करते रहेंगे ताकि इसमें से जो खटा से वो अच्छी तरह निकल जाए छेने का पानी अच्छी तरह से निकालने के बाद अब हम इसको मेसर की मदद से इस तरह अच्छे से मेस कर लेंगे आप यहाँ पर फोक का इस्तिमाल करके भी से मेस कर सकते हैं तकरीबन एक से दो मिनिट के लिए हमें इसे मेस करते रहना है हमने पेन में जो दूद गरम करने रखा है उसमें चीनी एट करेंगे हम यहाँ पर चीनी आधी एट करेंगे अच्छे से मिक्स कर लेंगे देखें चीनी को हम एक साथ नहीं एट करेंगे अब इसमें एट कर देंगे बाकी बची हुई चीनी अच्छे से मिक्स कर लेंगे चीनी एट करने के बाद हमें से लो फ्लेम पर एक से दो मिनिट तक लगाता चलाते हुए पकाना है अब गेस की फ्लेम को हाई कर देंगे और इसमें एट कर देंगे छेना देखे छेना एट करने के बाद हम इसे लगाता चलाते हुए हाई फ्लेम पर अच्छे से पका लेना है तक्रीबन पांच मिनीट तक हमने इसे हाई फ्लेम पर लगाता चलाते हुए पकाया है इसी के साथ हमारा कलाकन बनकर तैयार है अब हम गेस की फ्लेम को ओफ कर देंगे अब हम कलाकन को इस तरह के एक प्लेट में ट्रांसफर कर लेंगे देखे हमने इसे ठंडा नहीं किया गेस की फ्लेम को ओफ करने के बाद हम तुरंत ही से प्लेट में ट्रांसपर करेंगे और इस तरह से हलके हाथों से इसको सेट करते रहेंगे और अब इसे ड्राइफ रूट से गानिश कर लेंगे बुआ को बादाम बहुत पसंद है इसलिए उन्होंने सिर्फ बादाम से गानिश किया है लेकिन आप गानिशिंग के लिए बादाम और पिस्ते दोनों का इस्तेमाल कर सकते हैं इस अच्छी तरह से सेट करने के लिए डेड़ से दो गंटों तक रूम टेंपरेचर पर रखेंगे यह अच्छे से सेट हो जाए इसके बाद हम इस तरह से इस पर कर्स लगा लेंगे देखा आपने हमने कितने आसान तरीके से सिर्फ दो चीजों का इस्तेमाल करकर हलवाई जैसी कलाकन घर पर बनाई आप इस रेसिपी को अपने घर पर जरूर ट्राइ कीजिएगा और कॉमेंट करके हमें जरूर बताएं कि बुवा की बनाई हुई ये स्पेशल रेसिपी आपको कैसी लगी अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर करें और इसी ही आसान इसी पीस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूले